देश में पूर्वी लद्दाख सीमा पर भले ही पिछले कुछ समय से शांति हो, लेकिन खतरा भी टला नहीं है, क्योंकि एक बार फिर चीन लद्दाख की सीमा पर सक्रिय हो गया है। करीब 17 महीने पहले पूर्वी लद्दाख में चीन और भारत के सैनिकों के बीच में हिंसक झड़प हुई थी, जिसके बाद माहौल काफी गर्म हो गया था और एक बार फिर चीन ने सीमा पर अपनी सेना के लिए बंकर बनाना शुरू कर दिया है। इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने पूर्वी लद्दाख के सामने LAC पर 8 जगह नए सैन्य ठिकाने बना लिए हैं। साथ ही एयरबेस पर मिसाइल तैनाती के साथ करीब 50,000 सैनिक खड़े कर दिए हैं। दरअसल ये समझने वाली बात है कि चीन इतने समय बाद फिर से सीमा पर सक्रिय क्यों हो रहा है। इसकी दो वजह हो सकती है। पहला ये कि भारत का इस समय ध्यान विश्व में तालिबान की बढ़ती सक्रियता पर है और दूसरा देश में हो रहे 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव पर। और चीन शायद इसी बात का फायदा उठाकर भारत के खिलाफ साजिश रचने की फिराक में है। पिछले साल अप्रैल मई में भारत चीन के बीच हुए सैन्य टकराव के बाद से चीन ने कई कैंप बनाए हैं। ये नए कैंप पुराने मौजूदा कैंपों के अलावा बनाए गए हैं। इससे साफ पता चलता है कि लंबे समय तक सीमा से अपने फौज हटाने का चीन का कोई इरादा नहीं है। पिछले साल अप्रैल मई में भारत चीन के बीच हुए सैन्य टकराव के बाद से चीन ने कई कैंप बनाए हैं। ये नए कैंप पुराने मौजूदा कैंपों के अलावा बनाए गए हैं। इससे साफ पता चलता है कि लंबे समय तक सीमा से अपनी फौज हटाने का चीन का कोई इरादा नहीं है। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक चीन द्वारा सैनिकों के लिए उत्तर में कराकोरम पास के वहाब जिजला से लेकर पीयू तक शेल्टर्स का निर्माण किया गया है। जिन इलाकों में ये शेल्टर्स बनाए गए हैं उनमें हॉट स्प्रिंग्स, चांगला, ताशीगोंग, मंजा और चुरूप शामिल हैं और यह LAC के साथ साथ दक्षिण की ओर बढ़ता चला जाता है। चीन ने लद्दाख से अरुणाचल प्रदेश तक फैले 3488 किलोमीटर LAC के साथ कई नई हवाई पट्टियां और हेलीपैड भी बना लिए हैं। बता दें कि चीन की तरफ से सीमा पर CCTV भी लगाए गए हैं, जिससे भारतीय सैनिकों की हलचल पर नजर रखी जा सके। खैर, चीन की इसके पीछे क्या रणनीति है ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन भारत को सतर्क रहने की जरूरत होगी, क्योंकि चीन की पीछे से वार करने की हमेशा से ही आदत रही है।